नमस्कार मित्रों, जय माता दी। माता रानी की कृपा से फिर से एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं। आज से लेकर अगले तीन दिनों तक में मेष राशि वाले जातकों का दिनचर्या कैसे रहने वाली है और किन किन चीज़ों से आपको लाभ मिलने वाली है और किन किन चीज़ों से आपको सावधान रहना है, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है। वीडियो को पूरे अंत तक देखें और वीडियो का कोई भी पार्ट पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें जय माता दी। और अभी तक आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें कि ताकि रोज़ाना राशिफल आपको समय समय पर मिल सके। सोसाइटी से संबंधी किसी विवादित मामले में आपका प्रस्ताव भी सराहनीय रहेंगे। इस समय आपका कोई रुका हुआ व्यक्तिगत कार्य किसी राजनीतिक व्यक्ति की सहायता से हल हो सकते हैं और अपनी फिटनेस पर भी और किए गए प्रयासों के अनुकूल रिजल्ट मिलेंगे और अपनी लापरवाही और आलस जैसे आप गुणों के लिए भी और काबू पाना भी और आपके लिए भी ज़रूरी है और कोई भी यह अवगुण भी और आपकी और तरक्की में से कुछ रुकावटें के कारण भी बन सकते हैं। अपने इन अवगुणों के लिए भी रोक लगाने से आपका व्यक्तित्व और अधिक निखरने वाली है। व्यर्थ के वाद विवाद से भी दूर ही रहे। पार्टनरशिप संबंधी व्यवसाय में आंतरिक कार्यक्रम प्रणाली में और कुछ बदलाव लाने के लिए भी जरूरत है। यह बदलाव भविष्य में लाभदायक भी साबित होने वाली हैं और ऑफिस में आपकी उपस्थिति एकाग्रता अनिवार्य है, वरना आप किसी मुश्किल में भी पड़ सकते हैं और दायित्व जीवन सुख में रहेंगे और किसी भी पुराने मित्र से मुलाकात होंगी, खुशनुमा यादें ताज़ा होंगी। बदलते मौसम से अपना बचाव जरूर रखें, इसका दुष्ट प्रभाव भी आपके स्वास्थ्य को भी खराब भी कर पाने की संभावना है। मेष राशि वाले जातकों के लिए अपने समय और धैर्य का पूरा इस्तेमाल करें। घर के और किसी भी मसले को भी फैसला लेने से भी पहले घर के सदस्यों से राय ले लेना बेहतर होगा। किसी भी खास प्रदर्शन में भाग लेने के कारण उसका खिताब भी और आपके नाम भी हो सकते हैं। जिन लोगों की शादी की बात चल रही है उन्हें और कामयाबी मिल सकती है। प्रेम जीवन के लिए भी दिन मान थोड़ा कमजोर रहेंगे। शादीशुदा लोगों के लिए भी गृहस्थ जीवन में और दिन मान अच्छा रहेंगे और इनकम के लिए भी बढ़ाने के लिए भी और कुछ अच्छे मौके भी आपको मिल सकते हैं। आपको अपना अटका हुआ धन भी मिल सकते हैं। अपने व्यवसाय योजना को भी सीक्रेट रखें और आप जिस भी और किसी काम में लगे हैं उसमें से आगे बढ़ने से पहले विशेषज्ञों की भी राय ले लें। नौकरी से जुड़े जातक किसी भी पार्ट टाइम भी कार्य को भी करने की योजना बना सकते हैं और गिरने में आपके लिए थोड़ी सी भी चोट लगने की आशंकाएं भी बन रही हैं और इसलिए बहुत अधिक सावधानी बरतें। यात्रा पर जाना के लिए भी और जाने से पहले टिकट भी बुक करा ले तो बेहतर रहने वाली हैं। मेष राशि वाले जातकों के लिए भी आज से लेकर अगले तीन दिनों में आपके बढ़ते हुए खर्च का आपका सिर दर्द भी बन सकते हैं।
जिनको लेकर आप अपने किसी मित्र से बातचीत भी करेंगे, लेकिन कुछ खर्च भी ऐसे होंगे जो मजबूरी में आपको ना चाहते हुए भी और करने पड़ेंगे। और व्यापार में भी यदि कुछ समस्याएं आपको परेशान कर रही थी तो उनका समाधान भी और आपको भी मिल सकती है। और किसी दूसरे के काम में ना पड़े, नहीं तो आपसे और कोई गलती हो सकती है और आपको स्वास्थ्य में चल रही समस्याओं के भी और आपके भी काफ़ी हद तक भी निजात मिलेंगे, जिससे आपका स्वास्थ्य भी ठीक रहने वाली है। मेष राशि वाले जातकों के लिए आप में से सकारात्मक ऊर्जाएं बनी रहेंगी, इससे आप आशावादी रहेंगे एवं संसाधनों तथा और उनके उपयोग में आपका विश्वास भी बना रहेगा और आप अपनी भावनाएं स्पष्ट रूप से व्यक्त कर पाएंगे। घर पर भी या काम पर भी आपसे की गई मांगों को लेकर थकावट भी आपको महसूस भी कर सकते हैं। आपको कुछ समय इससे बाहर निकलकर सोचना।